हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। मैं हरिहर राउत आपको hariharan odisha चैनल में स्वागत। दोस्तों, आज हम जानेंगे chelating agent ke bare mein। यानी detergent powder हम तो बना रहे हैं, मगर एक ही डिटर्जेंट अलग-अलग जगह पर उसका जो सफाई क्षमता होता है वो अलग-अलग हो जाता है। यानी आप लोग देखे हुए होंगे कि जो लोग शहर में रहते हैं, अगर शहर के सप्लाई वाटर से हम साफ करते हैं उसी डिटर्जेंट को, तो वो सफाई अच्छा होता है। मगर अ, हम इसी डिटर्जेंट को गांव के किसी ट्यूबवेल के पानी से अगर हम सफाई करते हैं उसे, तो वो ठीक से सफाई नहीं हो पाता। उसके अलावा जो समुंदर के इलाका होता है, समुंदर के नज़दीक इलाका में अगर हम उसे सफाई करते हैं तो उसके सफाई भी अच्छा नहीं होता। तो उसके एक्चुअल वजह क्या होता है और उसे दूर करने के लिए हमको क्या करना चाहिए, यानी हम हमने जो detergent powder बनाएंगे वो सारे इलाका में अच्छा सफाई होगा, तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा। तो उसका जो problem होता है वो भारी पानी में सफाई डिटर्जेंट नहीं कर पाता। क्या होता है कि हमारा जो पानी में कुछ मिनरल्स डाइल्यूट होकर रह जाते हैं, जैसे कैल्शियम, मैग्नीशियम और आयरन और मैंगनीज, ऐसे जो धातु होते हैं वो पानी में डिजल्व होकर रह जाते हैं। तो उसी की वजह से पानी भारी हो जाता है, जिसके कारण हम उसे सफाई क्षमता हमारा कम हो जाता है। अगर पानी हल्का हो तो सफाई अच्छा होता है, तो हम तो पानी को बदल नहीं सकते, तो इसलिए हम यूज करेंगे chelating agent. तो सबसे अच्छा chelating agent क्या होता है? EDTA। EDTA को हम यूज कर सकते हैं। उसके बाद और एक अच्छा chelating agent आता है, वो होता है सिट्रिक एसिड। ध्यान रखिए दोस्तों, सिट्रिक एसिड एक बहुत ही अच्छा chelating agent के तौर पर हम उसे यूज कर सकते हैं। उसके बाद हम जो यूज कर रहे हैं सोडा, यानी जो खाने का सोडा होता है, हम उसे यूज भी करते हैं, जिसका हम detergent powder में उसका परसेंटेज जो देते हैं वो पाँच परसेंट से पंद्रह परसेंट तक दे देते हैं। और उससे भी अच्छा chelating agent होता है सोडियम पर सोडियम पर कार्बोनेट। ये जो सोडियम पर कार्बोनेट होता है वो सोडा, खाने का सोडा से वो बहुत ही अच्छा पावरफुल होता है, यानी उससे तीन से चार गुना तक वो अच्छा सफाई देगा वो।
तो हम ये जो चिटरिंग एजेंट, chelating agent जो यूज करते हैं वो पानी को मृदु बनाने के लिए यूज करते हैं, ताकि हमारा जो पानी में जो मिला हुआ होता है, जो कैल्शियम, मैग्नीशियम और मैंगनीज, ये जो मिला हुआ चीज़ होता है वो अच्छे से उसे साफ कर सकें। उसके बाद ऑक्सीडाई एसिटिक एसिड वो भी हम यूज करते हैं। हाँ, और एक यूज करते हैं हम टीएसपी, ट्राई सोडियम फॉस्फेट, उसे भी हम यूज करते हैं। और एसटीपीपी, सोडियम ट्राई पॉलीफॉस्फेट। ध्यान रखें दोस्तों, ये अगर हमारा इंडिया के बाहर कंट्री में वो बयान है, मगर इंडिया में तो इससे बयान नहीं हुआ है, तो हम उसे भी chelating agent पर यूज कर सकते हैं। इसी तरह हम chelating agent को यूज करके हम डिटर्जेंट का पावर बढ़ा सकते हैं, यानी जो पानी होता है वो पानी को मृदु बनाकर हम उसे साफ कर सकते हैं। और ये जो chelating agent होता है हमारा जो शैम्पू में, ये भी यूज किया जाता है। ऑक्सीडाई एसिटिक एसिड वो भी हम यूज करते हैं। मगर detergent powder में जो यूज होता है वो होता है ईडीटीए और हमारा सिट्रिक एसिड, खाने का सोडा, सोडियम पर कार्बोनेट, उसके बाद टीएसपी, एसटीपीपी, ये सबको हम
पाउडर और लिक्विड डिटर्जेंट में इस्तेमाल कर सकते हैं।
दोस्तों, अब हम chelating agent ke bare mein जान चुके हैं। तो अगर हमको अच्छे पाउडर बनाना हो तो उसके एरिया की पानी कैसा है तो उसके ऊपर ध्यान रखकर हम अच्छी detergent powder बना सकते हैं। यही से हमारा मुलाकात ख़त्म होता है। हम मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you for watching.